प्रिस्पेटेबल डिगनेटरी दों दे डायस, भाई और बहनों, सबसे पहले मैं फीकी को धन्यवाद दूंगा, कि उन्होंने आज के स्थिती में पीपीपी मोडेल पर मेरे डिपार्टमेंट की आज की स्थिती और नीती के बारे में आप से कुछ चर्चा करने का अवसरम मुझे दिया है। तो ये योजना त्यार करने के लिए कहा था, और दूसरा राष्टिय महामारग को फोर लेन में रुपान्तरिप करने की भी योजना त्यार करने के लिए कहा था। केनेडी का वाग था उसमें जॉन केनेडी उनि testing तरह से कहा था कि अमेरीकन दोस आरला व्मॉड बिकॉसमेरीकश जरी उसमें जॉन करेंडे पाना had मैं मैं यसरुन ने इंपारा कि आरोडा लिएले प्लंच एकी संदिक होनुत चली करने यहार अभी तक ने शसमझ DS आपने काद में आपसे समय जोना है क्योंकि पॉजिटिवली अगर सूरज को यह कहिना नहीं पड़ता कि सूरज निकलने के बाद प्रकाश आता है वो तो understood है तो रोड बनाने से तो prosperity, progress आने वाला है और इसलिए मैं नहीं मानता हूँ कि इसके लिए यह जो social economic impact study करके एक एक साल और उसमें जुड़ देंगे तो यह एक नया प्राब्लेम और उसके करन होगा social economic impact अच्छे ही है रोड सेक्टर अगर खड़ा होगा तो समाज और देश आगे ही जाएगा इसमें खुई दूमत नहीं है कि आज के स्थिती में कि मुझे इस बात का और एक खुशी है कि इस देश का पहला पीपी रोड शुरू करने का मोका मुसे मिला जब मैं मंत्री था वो नैशनल हैवे पर ठाणी विवन्डी बाइपास करके पहला ब्योटी रोड जो था वो शुरू हो और उसकी कलपना भी म मैं मंत्री बना है तो मल्बारेल पर मुंबय में बड़े मंगले में रहने के लिए शुमें कलप कलर टीवी नहीं था है, तो मैं मनेके इस यादत थी कि मक्रश में सेप खुशेंक ढूल कर भूंता हुएंग घुमते के बहुता घुब जाता हों तो मुझे अनृते पर टली वहां इसी प्राइवेट कार में गया था दो-ती लोग मेरे साथ थे, और उनने मुझे कहा कि टीवी बताए सब बताए मैंने एक सेलेक किया और मैंने उनको कहा कि मुझे इस्टॉल्मेट पर जाए है तो उनने मेरा नाम पुछा और जब मैंने कहा कि मैं मंत्री हू तो उसने क कि मंत्री अगर इस्टॉल्मेंट पर टीवी लेके जाए और पैसे नहीं दे तो क्या करो मैं तो मुझे टीवी मिला ले पर जब टीवी मिलाने तब जब मैं घर पर आया तो मेरा घर जी फेस पर ता ऑज एंद Alzheimer देट पर तीनी हुआ उसके इंस्पारिशन और मोटिवेशन होकर फिर फिर और पॉब्लिक मोडल तो हरूआ फिर में हमारे Guide and Philosopher इसके पहले के सरकार में आने करहे हैं Model Agreement Planning Commission त्यार करती थी Guide and Philosopher वो में Finance Ministry हमको Approval देती थी और अब litigation और प्रावलेम हम प्रेस कर रहें क्योंकि इसको आगे क्या करना है तो आज हमारे साथ वो जुड़ा हुआ है अब उसको हमको यह तो कहने का अवसर नहीं कि किस ने क्या किया है Model Agreement जो है जो Bombay Puna Express Highway के समय हमारे जो बना था कोई लगबग प्रॉब्लेम नहीं आए थे और जो काम आप सबको पता ही होगा कि महाराष्ट के सरकार ने उस समय किया 3600 करोड का lowest tender था वो काम reject करके हमने government में Bombay Puna Express Highway का काम 1600 करोड में पुरा किया और देश का सबसे अच्छा रोड आपको आज Express Highway के रूप में दिखा जाता है अठासो करोड के फ्लाइवर हजार करोड में हुए एक आठसो करोड का सेविंग हो और वरली बांदरा सिलिंग प्रोजेक्ट था जिसको शुरू मैं मंत्री था तब मैंने किया था चारसो बीस करोड में हमने कॉंट्रैक्ट दिया था हिंदुस्तान कंस्ट्रक्शन कंपनी को बाद में हमारी सरकार गई तो अभी उसकी कीमत सोला सो करोड तक चली गई है एक बहुत इंपोर्टन चीज है मैं गवर्मेंट पर अजिकारियों पर इन्हें निगेटिव नहीं बोड़ा हूं हमारे पूरे सरकार में ताइम इस दो मोस्ट इंपोर्टन कंसेप्ट इन इंफ्रोस्ट्रक्शर एंड बिजनेस इस बात को सरकार में कोई समझने के लिए तै बज़े तक रोज बैठता हूं और हमारे यहां इन्हें के जो चेर्मन है मैं उनको धन्यवाद दूंगा कि आउट ओफ वे जाकर काफी प्रमाण में सेटल्मेंट करके मार्ग निकाला है उनके प्राब्लेम्स कितने कठीन थे यह मैं समझ सकता हूं और उन्होंने इसमें से प्राइब निकालो और इसी स्थीति है कि आज मुझे कॉंट्रेक्टर को बोलना पड़ता है कि तुम काम करो रों बोलता मुझे नहीं करना है पास परसेंट लो और मुझे छोड़ दो और मैं बोलता तुम कैसे काम ने करो मैं देखूंगा तुमको करना पढ़ेगा अब य कभी हमारे लोग दबाते थे कभी फाइनांस वाले दबाते कि वाइविटी लाओ तो फिर वह अपने चेंजेस करते थे और जब प्रोजेक्ट शुरू हो जाता था तो लोग चिलर कल मेरे पास गुजरात के तीन एंपी आये थे और वहां जंक्शन में फ्लाइवर चाहिए आधि टीपीर में है और लोग प्रोब्लेमपेस करें प्रेशर लाते हैं और आप जो कहरें कि हम पौलिटीकल निरैनले करेंगे तो क्या करेंगे हम क्या समाध से भी एचाहां हम जब सरकार में आये हैं और पूबिक में इंट्रेस में दिरsztx निराने के लोगोंने हमकोश तो रोड के प्रोजेक्ट में तो प्रेशर आने वाला है और हम अगर प्रेशर पर नहीं अगर काम नहीं करेंगे लोगों का तो फिर से चुनकर कैसे आएंगे और चुनकर आए इसलिए आपने हमको बुला यह बाशन देखना को बुला तो हमारे इसमें पहले बार हर यह रहने वाला जैसे आपको नहीं कहलाि किकले प्रोजेक्ट करते कि आपको दो पैसे मिलने जाहिए आप कि वैसे वैसे राजनीती में यह बात होनी वाली हमने सभीजा का उ स्था करक्षा आपको हो अन्यूशक नैश्नल हाइविवे जितने प्रोजेक्ट्स है वो सब प्रोजेक्स एकोनोमिकली वाइबल है अगर इंटर्नल रेट ओब रिटन की भाषा में अगर बात करनी है तो प्रोजेक्ट वाइबल कैसे करना इसका एक साइंस है और इसलिए आप नैशनल हाइवे में एकोनोमिक वाइबलिटी का प्रॉब्लेम नहीं है वो कैसे सौ केर बरेकार आयो तो ये बात पक्की होती कि अच्छे काम करने वालों को सुझा하 और बुरे नहीं करने वालों को बुर्य हुआं आप तो मैंने पहले हमारे डिपार्टमेंट में कहा कि जिन जिन लोगों ने डिफेक्टिव डिपीर की इनके सियार लिखो कम से कम इनको अगला काम तो मत दो और घर में बैठकर शायद वो मुझे लगता है कि सैटलेट की इमेजेस को देखकर शायद डिप्यार बनाए होगे पब्लिक से बात नहीं पब्लिक से बात्चीत नहीं वहां जाकर प्रॉब्लेम्स को संभ्या नहीं और डिपीर ही गलत हो गया है तो हमको पहले बार डिपीर को सुधरना होगा इसलिए हम टीपीर बैंक खोल रहे है हम 9 अगस्ट को मेरे पास ग्रामीन विकास भी है लैन एक अगस्ट को एक नया सेंटर खोल रहे है कि बैंक आइडियाज और आपको सुझाओ दूंगा कि आप हमको दूनों डिपार्टमेंट में सुझाओ दो आइडियों क्लेम देट वी आर पर्फेक्ट उत्तम अधिक उत्तम सर्वत्तम अप्तु इंफिनिटी नुवन कें क्लिम देटीज पर्फेक्ट तो हमको आपसे सुझाओ चाहिए जो अच्छे होंगे वो स्विकार करेंगे जो नहीं होंगे कहेंगे कि यह मुन को ठीक नहीं कmaking करेंगूमिंट में हमको सभी देपार्डमेंट में टाइम पर मिर्ढ़ने पाइदे मिलमेगे ही इसका करन मैं आंखे खुली रक्या सक्राहूं हमारे चार प्राप्लेंस हैं लैडएड एकक्विजिशन दस परसेंट लैंड एक्विशन हुआ है और आपने प्रोजेक्ट का टेंडर भी कर दिया वर्क ओडर भी ले लिया फैनाशल लोजर भी कर लिया दो साल हुए फैनाशल क्लोजरों के लैंडी ने मिले आप कैसे काम कर भाव है अब पहली गलती हमने कि जब लैंड एक्विशन नहीं हुई थी तो प्रोजेक्ट को टेंडर क्यों किया टेंडर किया तो वर्क ओडर क्यों कि लैंड एक्विशन में जो है वो तो स्थितिय इसी बड़ी है जो इंट्रेस कॉस्ट बड़ी हो कितनी है बैंकों की स्थिति क्या हुई है कोई सोचता है कि मुझे अरूर शोरी जी ने अच्छा वाग के बताया है वो टाइम के बारे में है तो मैंने वह निदकर हमारे सब सेकेटरिस को दे दिया हां को तो हां को ना को तो ना प्रॉब्लम मैं जब मंत्री था तो मैं कहते था I like honest people who can get the things done अब मैंने वो अपने टेबल को रख दिया है जो करना है दिया है I am the last person मैं कभी कोई सेकेटरी को अधिकारी को नहीं कहता गलत निरने करो तुमको जो लगता लो न करो निरने आपके निरने पर policy हम तरह करेंगे हमको क्या करना है हम उसको और रूर करके कह सकते कि ऐसा नहीं ऐसा करो आपका अधिकार है पर निरने नहीं होंगे तो कैसे होगा निकाब पहला काम करो बंग करो तुमका असी परसेंट लेंड एक्विशन होगा करो और दूसरा काम नहीं किया है कि 300 प्रोजेक्ट एडिशनल जो पास साल दस साल के बाद हम इंप्लेमेंट करने मां कोई भी प्रोजेक्ट हो हम अमारे या नहीं में और इसमें इस एक सिस् जो एक स्टरीकल ऐत मों तो उसे हम समय भजा पाएंगे तो पहले बाद हम लोग अभी हमारे शेल्फ में आने वालेगो दस साल के पुरा प्रोशीजिर करके हम लगने वाले हैं जब हम करेंगे तो कम से कम यह प्रोशेस सत्यार होके रहेगे यह पहले प्लानिंग इंडवा जैसे मैंने आपको का कि मैं मानता हूं कि लेजिसलेटिविंग, मीडिया, एग्जेकुटिविंग और जुडिशेरी इन चारों के बारों में हमारे सब्विदान ने किसके अधिकार कितने हैं, मर्यादाय क्या है, जिम्मेदारी क्या है, सब लिखते रखा है, हमारे हर हम एक तो कोर्ट से डिपार्टमेंट नहीं चला सकते जुडिशिर से, अगर चला ना है तो वो भी चला है, अगर इस प्रकार से, अगर काम होगा, तो काम कैसे कर पाएंगे, और इसलिए मैं जुडिशिरी का सन्मान करता हूं, पर आज दिरे-दिरे इतने मैटर सब जुड मोडल का, और MPA मेरे आकर चिला रहे कि यह इतने गड़े पढ़ गया है, चल नहीं सकते, मरे तो PPA वाला कहता है कि क्लिरस ने तो मैं रिपेर क्यों कर, डिपार्टमेंट कहता है कि PPA कर दिया आप हम पैसा क्यों लगा है, लोग वहां तकलित में एक्सेंट हो, एक लाख ए ऐसे प्राब्रेम् डेलवे, डिफेस्ट लैंड कर दो, जावडेकर जी को मैंने का इन आपके पूर चुलाओ को पूरा काम पे जल्दी करेंगे, कोई काम पूर लिखाल कर नहीं जल्दी, मेरा क्यों घर की बात महीं है, आप हुली ट्रास्परेंट, यह जो चार बाते जो ह सबसे अच्छा काम करने के लिए आप राइट को लाओ आप उनके चीफ हिंजेर को लो किसी को भी लो रिटायर आदमी को आपने रेल्वे बुल्ड रिटायर्ड चेर्मन को भी काम दिया तो भी आपका अरूभी क्लियर नहीं होगा मुंबई मेट्रो की फाइल जो थी 600 टेबल पर गई थी और हमारे अरूभी जो होते हैं वो 16 टेबल पर क्लियर करते हैं यह मैंने प्राइमिस के सब रखा खुले रूप से रखा और रेले चेर्मन को को उनका कि सर मुझे टाइम दो मैंने उनको का यह तुम करो यह बिल्कुल आरूबी के प्रजेक्ट लटकी में एक मुझे का डिजैन दिया एक इंजीनियर ने वो बदली होगी दूसरा है यह नहीं दूसरा चाहिए क्या हो रहा है मेरे पास केसे से हैंने जीनियर बदल गया तो प्राइमिनिस्टर ने का है और मुझे का है कि आप हर मैने में बैठो चारों डिपार्टमेंट को लेकर आइस अब को बोला और आप इसके जो क्लिरसे लीगली लीगली लौजिकल लेग इन इतिकली कोई गलत काम नहीं चाहिए कम से कम उसको क्लिरस करेंए में अगर बार काम में हो जाएंगे तो आपके यह जो प्रावले में यह काफी सौल हो कि अब इसमें से एक स्टेट गवर्मेंट के साथ इश्यु और उसके लिए वह इस्चु है आपको प्रॉड के लिए जगह चाहिए दोदो साल नहीं मिलती है करना तक सरकार ने कारून बना वह कौरी के लिए जगह नहीं लगता है का मिलती है अब आपको çe ईमेले कि कॉरी निमे लिइन तो रौड कहां से बनेगा और हमारा एंपर्मेंट्ट अपके ऊपर पहनाल्टी लगा deh सब लोगा तुमारी जुम्मेदारी सब लारी जुम्मेदार ऑपर लगा देंगे छीनिक फिर आन्ट नटकर्टकर्ण निपार्टू personalities प्र benefit to get a जो गलत है वो गलत है यह नहीं चल अब और इसलिए ये बहुत है प्रोजेक्स में अब एक शो है को उधियर कोर में अब क्रहdogal गेंग को दोनों विह सब्सक्राइब बन करें और अनौत है आखिर मैंने नहीं चेर्मन को कहा कि ये स्थिती ना तुमारे हाथ के ने मेरे हाथ की कम सेखम इनको पेनल्टी मत लगा उनको छोड़ो जाने तो कहा टोल वसूल करेंगे ये पुराने सरकार ने प्रोजेक्ट शुरू कि बढ़े बढ़े प्रोजेक्ट है तीन-तीन सो चार च प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट बीड़ किया तब 9% ग्रोथ रेट था अब 4.5 प्राफिक डेंसिटी कम हुए है अजा आप लोगों ने भी लालश में बहुत काम किया है जब लैड एक्विशन नहीं था फॉरस क्लिरस नहीं था कोई क्लिरस इंदे क्यू और कॉटर लिया ट्राइब हो जाएगा जमा लेंगे प्यार है अपना जमालेंगे आप लेंगे अप चिला रहे वो पुरे बर्बाद होने कर दो कि कि चले क्रें करें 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 कि यह जो इंकंप्लीट काम कभी नहीं करमाचीब आपने उस समय आकर बड़े पॉजिटिव इससे ले लिया औ तो मैं देटिल में जाना नहीं चाहता है आप ले लिए और लेने के बाद आपके सामने प्रॉब्लम है बैंक वाले में चाती पर बैठे हैं CDR में भी गए NPA अकॉंड भी हो आप बैंक वाले में मुझे फूर बैंकों के शेयर में करो करेंजी जल्दी करो कुछ इसके लिए आप भी थोड़ा सा देखो ट्रांस्परेंट धंदा करी है संबान के साथ थाथ के साथ करिए जुकने का काम नहीं कहीं जो सही है वो सही है गलत हो गलत है आप अगर लालच में आके शॉटकट मारंगे तो एक बार याद रखिए शॉटकट कट यूशॉट कि आप कोई शॉटकट मारी है और किसी को मारने मत दीजिए शॉटकट कट यूशॉट याद रखिए आप जितने शॉटकट मारे उसके करणा भी आप लोग तकलिफ में पसे हुए मैं कम से कम तुमारा सोभाग्य है कि तुमारी तकलिफ समझने वाला तो भी मैं हूँ बाक सब्सक्राइब करेक्ट सर आप कहरें वो सही है क्योंकि वह ऐसे रहता है वो जब उनके आधिकारे से बोलते तो यह कोई अपने अभी नेवेश आप देखो फॉन्फिडेंस एंड इगो इसमें फरक है इसका अंतर वो छोटा है आत्मविश्वास रहना और अहंकारी होना अब यहां सिस्टीम में कोई किसी को कोई बात अगर उसके मन के विरोद में कहता तो उसको लगता है कि मेरा इंसल्ट है ऐसा नहीं है मैं हमारे सेकेटरी को डेपूटेश सब को आई यू आप मेरी बात को कांटर्डिक कर सकते हो आप आप अधर यू कन्वीश मी और कन्वी आप मेरे को एक तो समझाओ या मैं आपको समझाता हूं तो यह जो प्राब्लेम से इसमें से यह भी है पर मैं इन सब बातों को समझ चुका हम लोग इसको सौल करेंगे अब 4.5 परसेंट GDP आया है तब ट्राफिक डेंसीटी और 9 परसेंट की इसमें फरग आने वाला है और जो है फैनांस सेकेटरी उपस्तित है कि हमारा बैंक का इंट्रेस्ट मुझे याद ने पर अप्रॉक्सिमेटली जब स्थिती अच्छिती तब बैंक का इंट्रेस्ट साड़े आट परसेंट आट परसेंट था अब 13 परसेंट हुआ है तो यह आप यह 13 और 14 परसेंट से इंटरनल रेट उफ रीटर्ण परोजेक्क की वहाइविलिती घटेन है और इसलिए जब तक हमारे इंफ्रोस्ट्रवर्शे करते परोजेक्ट को हम ऐशी इन्वेस्टrences नहीं लाते जो लो को सेंट इंट्रेस्ट की हो तब तक इसकी वह अईबिलिती लाना और अखो को मैं अच्छा बजट दिया मैं फाइनास सेकेटरी को फाइनास मिनिस्टर को बहुत धन्यवाद दूगा कि पहली बार उन्होंने आपके दर्थ को समझती वे बहुत अच्छा कोशिश किया उनका इंटेंशन बहुत अच्छा है हम प्रॉब्लम सौल करना चाहते हैं हम आपसे जग सब लोगों के विरोत के वाउजोद मैंने एक पाइप लाइन डाल दे उसमें ऑक्टिक फाइबर के लिए 1997 में अब उसके कारण 27 करोड का इंटम मिलता है महारत सरकार अब हमारे यहां देश में पावर सेक्टर में ट्रांसमिशन यह बहुत बड़ा प्रॉब्लम है अगर म दिल्ने में 7.5 रुपए की नहीं है यह तो मैं सोच रहा था कि यह हमारे नैश्टल है एक लाख किलोमीटर की उपव्योग करके ड्यास लाइन ऑप्टिक फाइबर लाइन और ट्रांसमिशन लाइन हो सकती मिलाइन तो उपर में जाए तो लैन एक्टमेंशन का तो अब एक कि प्रॉब्लेम समझ रहा हूं तो मैं यह सोच रहा हूं कि क्या इसी कोई सिस्टीम निकल सकती है को डिजाइन्स मैंने लोगों से चर्चा करके लाए कि गैस लाइन वाटर लाइन अप्टिक फाइबर लाइन और यह हमारी ट्रांस्मिशन लाइन भी तो उसके अलगलग के लिए हम लोग कुशित करेंगे दूसरा जो है अभी हमने तही किया कि बुटुमिन के बजाए सिमेंट रोड बनाओ अब आप मुझे कहोगे कि सीमेंट की बैक कि किमत तीसों पचीस तीनसों पचीस रुपे मार्केट में हैं तो मैंने हमारे इनेचे चेर मुंकों को यह करने के बात करें चाहिए चितने लोग आते उनको बोलो टेंडर भरो और पहले पोस्ट क्वालिफिकेशन करने के बाद फिर फाइनाशेल बिट खोलना चाहिए अगर आप पास लोग होगे तो आप बड़ाबर करती हो तू एक ले ले तू एक ले मैं एक ले लो हम में नहीं है वी नीड फूल ट्रांसपरंसी और इसलिए प्री क्वालिफिकेशन करने के बिजाए पोस्ट क्वालिफिकेशन करना फाइनशेल बिल लेन और उसके बाद में फाइनशेल बीड तब निकलना जब उसका पोस्ट क्वालिफिकेशन क्लियर होगा जिनका होगा उ हम सोच रहे हैं कि दूसरा जो सीमेंट में स्थिति ऐसी कि आपको मेंटरेंस काउस लगेगी नहीं अभी आज के स्थिति में मैंने हमारे से मंत्री बनने के बाद एक मैने के बाद उससे रेट एनलेसिस करा है और 280 रुपए अगर सीमेंट का रेट पकड़ा तो आज बिटुमेंट के तुल्ला में कॉंक्रीट रोड चार परसेंट सस्ता आता है अब यह चार परसेंट अगर कम आते हैं तो बिटुमेंट क्यों यू हो जाती है तो हम लोग इंकरेज करने वाले पर यह सुनकर अगर सिमेंट वाले रेट बढ़ा देंगे और काटिल करेंगे तो फिर बिटुमेंट शुरू करेंगे और आपको ताजिव होगा मैं जिस चेत्र में हूं मैंने तीन-चार मालकों को बुला कोई 30-40 परसेंट पर प्रोड़क्शन कर रहे हैं मैंने पूरा प्रोड़क्शन तुम्हारा खरीत हों कितने में सिमेंट की बैग दोगे बोलो आप ताच्यू करोगे एक सो साथ रूपए पर मुझे कबल कि हैं 160 अगर 160 पर अगर सिमेंट बैग मिलेगी तो आज के बिटूमें रोड में यह पू प्रोड़क्शन विदाओ डैट आपका एकोनामिक वाइबलेटी नहीं बढ़ेगी और उसमें और एक रिसर्च करिए जो आपके टेकनिकल विंगी उनको लगाई है मैं भी उसमें मदद करूगा मैं जब मुंबए में मंत्रीदादों में सिंगापूर गया तो बड़े स्ल जब करें इन के फरखें कि यहां मैं इंजीनिर नहीं हूं तो मैंने का कि यह इन इतने स्वीक्राइब दीख्टे अच्छे तो हमारे देश में क्यों गय musicians को टो टोके कयह पर मैं पेहली बार समझा कोड कि अब आप एक काम करो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के कॉंक्रीट रोड और व्रिज खेड़ी करो जर्मनी का क्या है अमरीका क्या है सब कोड स्टैडी करो मुझे पता नहीं पर मैंना ऐसा ओपीनियन है कि अगर हमने इंटरनेशनल कोड को स्विकर किया तो हमारी प्रोजेक कॉस्ट आठ से दस परसेंट का हो जाएगी हम लोग पंजर विटिव हैं अब इंटरनेशनल स्टेंडर के कोड़ अगर अभी आज जो में साइडिसी का जो क आज डालते हैं तो आपकी हाँ रिसर्च हमारे बहुत कम होता है और कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में रिसर्च करने की बहुत अवशकता है जिसमें आप जरूर इंकरेज करिए लो कॉस्ट अगर हमारा रोड बनेगा तो वायबिलिटी बढ़ेगी आयर बढ़ेगा और इ इक इंपोर्टन चीजे कि यह मैं जब प्राइमिनिस्टर के साथ बैठा था उनने मुझे कहा कि मैं एक दिन डिस्कोरी चनल देख रहा था और डिस्कोरी चनल पर मैंने देखा कि एक मशीन से ट्रांस्प्लैंट कर रहे थे ट्री को लिए नहीं इतने पेड तोड़ते आप आप यह क्यों नहीं करते हैं कि ट्रांस्प्लैंट मैंने उस समय काफी अभी रिसर्च के और मैं और कंपनियों को बुला रहा हूं हर कॉंट्रेक्टर से मेरी प्रार्थाना है कि आप वर्ड से ऐसी मशीन लाइए कि आप रोड के बाजू में हजारों लाखोर ट्रीज है उ इसका पहला फाइदा होगा कि आपको ट्री काटने के लिए फोरेस्ट के बाज जाना ही पड़ेगा तो आपके बेहनत बच जाएगे समय बच जाएगा यह पेड़ तोड़ने वाले बात को इसमें मेरे आप से रिक्विस्ट है कि इसमें भी आप एक करिए मैं पीपीपी कि पंदरो अग्रस्ट के पहले इस पेंडिंग इशू को खतम कर देंगे और मैं आपको एक बात एप्रिशेट करता हूं कि नहीं में इतना कोई आइस ऑफिसर रिस्क नहीं लेता हुमारे जो चेर्मन है जब उनसे में बात करता उन्हें बहुत रिस्क उटाई बहुत जग सब्सक्राइमेशन है कोई CBRC कोई CBI लग जाता है कोई पेपर में लिख देता है हम देश के इत्मे करेंगा और हम फुकट की गाली खाते रहेंगे तो क्या मतलब है तो मैंने प्राइम मिनिस्टर के प्रिंसिपल सेकेटरी को नहीं चेर्मन हमारे सेकेटरी को एक दिन रात आपको मैंने घर बुलायर बैटे रहें अब तीन घंटे मैंने का कि मुझे मुझे मार्क बताओं और क्या करना मैंने फाइनास मिस्टर को आप ते करो कम समय में इन सब मामलों को कैसे निप्टाना यू टेल मी बटिद ट्रांस्परेंट में भाई विच में गेट इसनी स्थिति निश्ची तुरुप से लाएंगे उससे बैंकों में अच्छा इंप्रेशन और 15 अगस्ट को ये काम करने के बाद मैंने तहीं कि है कि कॉंट्रेक्टर्स और बैंकर्स इनको भुलाकर मैं प्रेजेंटेशन देने वाला हूं कि अभी इतने प्रोजेक्ट थे इतने चल रहे हैं सब प्रॉब्लेम सौल हो गए और अभी आप फाइनास करो मैं आपको ये सवाल नहीं पूछता पर आज पीपी मॉडल में कोई बैंक फाइनास करने के लिए तैयार है मैं रामचंदर नेजी को वही पूछ रहा था कि यह मैं भूलता हूं पर यह कैसे हो पाया आज का करना है कि सब बैंकों के चेर्मन मुझे मिले और सब कह रहे हैं विचारों ने बहुत उत्सा के साथ अच्छी भावनाओं के साथ इतना बड़ा फाइनास किया है और उसके आज सब देश का पैसा है आज प्रॉब्लेम फेस कर रहे हैं आप आपकी भी गल्ती ऐसा नहीं है कोई जीडीपी ग्रोथ रेट आपके करन कम हो ऐसा नहीं कुछ गल्ती हमारे लेवल पर होगे तो हम उसको सुधा रहेंगे यह नौट टेकिंग डिसिजन यह बहुत गलत ब है दो दो साल देड़ देड़ साल तिन-तिन साल तक निरने नहीं होना उसके कारण भी इसकालेशन इंट्रेस कॉस्ट आई है मेरा विश्वा से की प्रॉब्लेम्स है पर मैं एक बात अक्सर याद करता हूँ एक बात मैंने बहुत अच्छी तरह से याद रखी कि देर आर सम people who convert problems into opportunities and there are some people who convert opportunities into the problems . तो मैं आपको या अत्मविष्वा दिलाना चाहता हूँ कि ये problems को हम opportunity में convert करेंगे. Our government have a very positive development oriented approach, fast track decision making process and we are very much committed for the development of this country. हम इस देश का विकास चाहते हैं, गरीबी दूर करना चाहते हैं, बेरोजगारी दूर करना चाहते हैं, agriculture growth rate, GDP बढ़ाना चाहते हैं, हम investment को लाना चाहते हैं, हम हमारे देश को आगे ले जाना चाहते हैं, और इसलिए हम बहुत positive हैं, पर system के साथ, transparency के साथ, और कोई हमारे से उपर आश न उठाए, इसका विचार करती हुए, इन problem को solve करके कम समय में आगे जाना है, मेरा विश्वास है कि आप सब के सहयोग से, आपके सहकारे से, मैं अक्सर एक बात पर दो, cooperation, coordination and communication, यह बड़े important concept है, अब मैं तो बहुत free हूँ, कोई भी मुझसे मिल सकता है, मैं दिल्ले में कम रहा हूँ, इसलिए मैं अपना तरीका मेरे काम करें, मैं सब को मिलता हूँ, सब की बात सुनता हूँ, और जूट नहीं बोलता हूँ, मैं मुझे बात मुझे नहीं पसंदारी, यह मुझे पढ़ती नहीं, मैं काम नहीं करूँगा, यह मैं करूँगा, मैं कर पर आना चाहते हैं और इसमें से जो अनेक इनोवेशन हमने दिये हैं जैसे मैंने आपको कहा कि 9 आगस्ट को हम लोग ओपनिंग कर रहे हैं इस सेक्टर को आने वाले कुछ कम समय में हम फिर से एक बार अच्छी तरह से गेर अप करेंगे और पीपीपी मॉडल के काम अनेक काम आप सब के सहीयोग से शुरू करेंगे और उसमें आपको काम करने भी मज़ा आएगी एकोनोमिक वायबलेटी भी होगी देश भी आगे जाएगा और रोजगार की भी दिर्मेती होगी और हम सब लोग मिलकर उस उद्धिष्टों को जरूर कुरा करेंगे यही विश्वास मैं आपको देना चाहता हूं धन्यवाद